Hello guys, welcome back to my channel. Nikku Sumit official and Kamini Singh, इनके बीच में बार बार कंट्रोवर्सी क्यों क्रिएट होती है और सोशल मीडिया पर आती है, इसकी रियलिटी क्या है, चलिए जानते हैं। Nikku Sumit official and Kamini Singh को जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से जानते ही होंगे, साथ के साथ इनकी पूरी ही फैमिली को।
लगभग फोर या
फाइव मंथ्स पहले ही जब इनकी फैमिली कंट्रोवर्सी सोशल मीडिया पर आई थी तो इन्होंने एक दूसरे को एक्सपोज किया था, लेकिन बाद में चीज़ें ठीक हुई तो शायद लोगों को लगा कि ये सब लोग फिर से एक हो जाएंगे, लेकिन ये कंट्रोवर्सी फिर से कैसे स्टार्ट हुई। दरअसल kamini singh के मायके के यहाँ पे जब उनकी बहन की इंगेजमेंट थी और फंक्शन था, तो उस फंक्शन में जब कामिनी की इन लॉज की तरफ से कोई भी वहाँ पे नहीं पहुँचा, इन लॉज को छोड़कर कोई भी फैमिली मेम्बर नहीं पहुँचा, तो वहाँ पे व्यूवर्स ने काफ़ी कमेंट करना शुरू कर दिया कि आपकी इन लॉज की तरफ से कोई भी क्यों नहीं आया। जिसके बाद में kamini singh ने यहाँ पे अपनी बहन की कुछ वीडियोस भी उन्होंने शेयर की थी, जिसमें उन्होंने कहा भी था कि उनको किस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा है, वो बाद में बताएंगे, लेकिन उन्होंने इस टॉपिक पर बात नहीं की और उन्होंने ये भी नहीं बताया कि आखिर सास ससुर क्यों नहीं आए।
वही
कुछ ही दिनों के बाद में निक्कू के मायके में भी एक फंक्शन था, क्या उस फंक्शन में अब इन लॉज जाएंगे या फिर कामिनी जाएगी, इस चीज़ को लेकर काफ़ी कमेंट आना शुरू हो चुकी थी। और निक्कू तो पहले ही अपने मायके में पहुंच चुकी थी, लेकिन कामिनी को कमेंट किए जा रहे थे कि आप ही उस फंक्शन में पहुंच जाइए ताकि आपकी जो फैमिली कंट्रोवर्सी है वो ख़त्म हो जाए। तो जब लोगों ने देखा कि निक्कू के मायके में यहाँ पे जो फंक्शन था उसमें निक्कू के इन लॉज पहुँच चुके थे, इसकी सास और ससुर दोनों ही गए, जिसे देखते हुए लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया और कहीं ना कहीं ये सोचना शुरू कर दिया कि इनकी जो फैमिली है वो दोनों बहुएं कंपेरिजन कर रही है, एक के मायके फंक्शन में जा रही है और एक के फंक्शन में नहीं जा रही है, जिसे देखते हुए काफ़ी कमेंट भी आने लगे और कहीं ना कहीं कामिनी को भी इस चीज़ का बहुत ही बुरा भी लगा होगा।
यहीं से इनकी जो
कंट्रोवर्सी है वो स्टार्ट होना शुरू हो चुकी थी। लेकिन वहीं कामिनी का एक और वीडियो सामने आता है जिसमें उन्होंने बताया कि मैं चाहती हूँ सब कुछ ठीक हो, लेकिन मैंने अपने लॉस के सामने एक बात रखी थी कि मैं चाहती हूँ निक्कू के फंक्शन में जाना, पर मैं एक दिन पहले चाहती हूँ कि आप सब लोग मेरे मायके में चलें, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं चाहती हूँ बिना फंक्शन के आप सब लोग चलिए ताकि मैं भी अगले दिन निक्कू की फैमिली फंक्शन में जाऊंगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा। पर उन्होंने कहा कि मेरे इन लॉज ने इस बात को मानने से मना कर दिया कि वो मेरे मायके में नहीं जाएंगे और तभी कामिनी जो है वो निक्कू के फंक्शन में यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं गई।
जब तक
मेरी फैमिली की तरफ से कोई भी चीज़ ठीक नहीं होगी तब तक मैं यहाँ पे कुछ भी अपनी तरफ से ठीक नहीं करूँगी, क्योंकि कामिनी के जो मायके की तरफ से है उससे दो साल हो चुके हैं कि कोई भी रिलेशन इनका इन लॉज के साथ में नहीं है, ना ये जाते हैं और ना वो लोग यहाँ पे आते हैं। तो यही चीज़ है कि कामिनी ने कहा कि मैं ये चीज़ निक्कू और सुमित पर छोड़ रही हूँ कि वो शायद इस चीज़ को ठीक करेंगे तो ये हमारी जो फैमिली कंट्रोवर्सी है वो ख़त्म हो जाएगी। जिसके बाद में यहाँ पे ने इस चीज़ का रिप्लाई दिया क्यों उनके मायके के साथ में कोई भी रिलेशन रखे।
निक्कू
जब निक्कू ने यहाँ पे कहा कि जब मैं सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम में चल रही थी तो तब किसी ने मेरे को एक कॉल कर कर भी नहीं पूछा था, तो इसी चीज़ को लेकर उन्होंने कहा कि जब कामिनी के मायके की तरफ से मुझे एक बार कॉल तक नहीं आया कि तुम कैसी हो या फिर मेरी हालत के बारे में पूछा नहीं किया, तो मैं क्यों सब चीज़ों को ठीक करूँ।
इसके बाद में यहाँ पे निक्कू को एक और शॉर्ट वीडियो अभी अभी रिसेंट जो है वो सामने आया है, जिसमें उन्होंने कुछ कमेंट भी पिन किया हुआ है। मुझे कुछ नहीं हुआ है, बस एक दर्द मिला है आज, उसी वजह से ना शब्द हूँ। कहीं ना कहीं वो वीडियो लोगों को काफ़ी शॉकिंग भी लगी, जिसके लिए लोगों ने यहाँ पे निक्कू को काफ़ी कमेंट भी की, क्योंकि निक्कू ने कुछ ऐसा वीडियो शॉर्ट शेयर किया है जिसे देखते हुए काफ़ी सारे जो हैं वो लोग सोच रहे हैं कि कभी आकर जल्द बताएंगे कि आखिर इनके साथ में क्या कामिनी के कमेंट्स भी कुछ देखने को मिल रहे हैं।
एंड क्या हुआ है।
तो अगर ये लोग सोशल मीडिया पर हैं और इनकी कंट्रोवर्सी सोशल मीडिया पर और ज़्यादा बढ़ेगी अगर ये सब लोग अपनी चीज़ों को पब्लिक करेंगे, तो यहाँ पे इन दोनों को ही एक चीज़ समझनी होगी कि अगर ये लोग पब्लिक प्लेटफॉर्म पर हैं तो दोनों के लिए ही गलत कमेंट भी आएंगे और सही भी आएंगे। जो लोग कामिनी को पसंद करते हैं वो निक्कू के लिए गलत कमेंट करेंगे और जो लोग निक्कू को पसंद करते हैं वो कामिनी के लिए गलत कमेंट करेंगे। या तो आप लोग इन सब कमेंट्स को इग्नोर कर कर शुरू कीजिए ताकि आपकी जो फैमिली कंट्रोवर्सी है वो इन सब कमेंट्स की वजह से या फिर इनको रिप्लाई देने की वजह से ज़्यादा ना बढ़े।
बाकी इन सब पर आपका क्या ओपिनियन है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे कोई भी अपडेट आती है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।